आज की वीडियो में आप देखेंगे बास ब्लास्टर सर्कृट के बारे में जो की ये सोनी की जो बास ब्लास्टर है आप नाम से जानते होंगे सोनी और इसका नाम ही काफी है साउंड के बारे में और ये बहुत ही गजब का इसमें जो बास है यानि जो धमक है और इसकी जो सर्कृट डाइगराम है ये बहुत ही इजी है और तीन आईसी पे जो है डिज परेशनल एम्पिलिफायर आइसी है और तीनों का नंबर एक ही है और यह तीन आइसी पे डिजाइन किया गया यह बास ब्लास्टर जो कि एक बहुत ही जितनी इसकी परसंशा की जाए उतनी कम है क्योंकि इसकी आप स्टोरी सुनेंगे तो आपको बता दे कि मेरे वर्कसाप से एक दिन ऐसा हुआ 2005 में कि एक गाड़ी गुजर रही थी जो कि मेरा जो वर्कसाप है यानि नजदीक है उससे रोड से और वहां पर हमको एक ऐसा धमक सुनाई दिया मैं अपना काम कर रहा था काम करने में बिजी था और ऐसा धमक सुनाई दिया दूर ही से और जैसे से एक गाड़ी गुजर रही थी चुकि लोकल की थी और उस समय का माहल था तो मैं सोचा कि यह बहुत ही गजब का बास है क्योंकि इतने पावरफुल बास यानि कि मेरे दुकान पर जो इसका बाइब्रेशन क्रियेट हुआ कि मैं बहुत उस पर उसकता पैदा हुई कि कौन सा सरकेट होगा और उपर वाले की किरपा कहिए कि यह एक हपते दस तिन जैसे बीता यह जो है फाल्ट हो गया और ढूंटते ढूंटते जो कस्टमर यानि जिसके गाड़ी में लगा था वह मेरे पास आया तो मैं इसको जब तेखा तो यह सूनी का जो है ए आइडियो सिस्टम था जिसमें एक स्पिसल जो की सुपर बास ब्लास्टर का लीजिए और इतना गजब का डियाइन था हमने उसके आइडियो क्वाल्टी है या क्या एसा डिजाइन किया गया है क्योंकि हम आइडियो के ऊपर काफी रिशर्च करते थे और देखते थे कि इसमें क्या ऐसा परियूरतन किया जाए कि काफी अच्छा फील हो यानि जब बास भी गिरे तो ऐसा ना लगे कि चोट लगे वह फिलिंग जैसा हो और जो फिल्टर हो ओ भी ऐसा ना हो कि कान में चुभे एक अच्छा अनुभव मासूस हो यानि मैं इस पर जो है बहुत कुछ रिशर्च किया हो आडियो के बारे में फैर यह अलग बात है चलिए इसके बारे में बताते हैं यह आप मैं तो इसको नहीं असंबल कर पाया स समय के हो जासे और 2005 से जो है इसको रखे रहे एक कापी में तो हम आप लोगों को इसके बारे में जानकारे देदें कि यह जो 458 फोर फाइट जो आपरेशनल एंप्लिफायर है इसमें दो इन्पुट होते हैं और दो आउटपुट अब उसको आप जो है है इस प्रेकर से चाहते हैं एक ही आई से में जो है आप लेफ्ट राइट दोनों को यूज़ कर सकते हैं और इसमें जो हमारा इन्वर्टिंग पिन और नान-इन्वर्टिंग पिन होता है उसी हिसाब से इसकी जो एक आउपुट होती है कि इसमें आपको एक डिपली ना ले जाके हम वह से पताते हैं कि पहले इसके जो कंप्लेट कर ले कि शर्किट कि यह यहां पर हम बता दें आपको कि इसका जो इंटर्नल होता है इंटर्नल आप ऐसे कि जिसमें एक इंवर्टिंग पिन जो की इंवर्टिंग पिन में जो है निगेटिव चार्ज होगा और एक होगा नान-इंवर्टिंग यहींसे बारा सिगनल इन होता है और यहां से जो है यह इसका आउटफुट है यानि पिन नमबर एक और पिन नमबर दो और पिन नमबर चार और पिन नमबर पाँच और यह 6, 7, 8 यानि 8 नमबर इसकी जो 8 नमबर की पिन है यह BCC सप्लाई इसको पॉस्टिव सप्लाई दी जाएगी और दूसरी बात खास बात इसमें यह है इसका जो सप्लाई बनाया गया है इसकी निगेटिव और पॉस्टिव यानि प्लस माइनस की सप्लाई जो है एक ग्राउंड है और इसकी जो सप्लाई बनाए गई है दोनों ग्राउंड अलग है यानि चेचिस ग्राउंड और इसका जो सर्किट का कि ग्राउंड है वो अलग है वो कैसे है यहां पर एक रेग्लिटर के दरा यह अलग किया गया है यानि यह निगेटिव सप्लाई है और यह वो अलग है और यह इसकी जो सप्लाई दी गई है यानि सप्लाई की और चेचिस की ग्राउंड अलग-अलग है और सप्लाई जो इसकी BCC है और यह जो सप्लाई है निगेटिव और पॉजिटिव यह सप्लाई जो है यह एक रेगुलेटर देखे होंगे 89-79 12 यानि 12 पॉर्ट का होता है तो 78-12 आप देखते होंगे वह प्लस यानि जो है वह पोजिटिव के लिए डियान किया जाता है यानि पॉर्श्टिव गोल्टेज को रेगुलेट करता है और 89-79 यह नेगेटिव को रेगुलेट करता है तो यहां जो उसकी सप्लाई हमाला का आपको बना देंगे इसमें जगह कम है और हमको पूरी सर्किट को देखते हुए एक उस पे डिजाइन करना है कि जिसे आपको बहुत आसानी से यह समझ में आ जाए अब यहां पर देखिए यह इसकी जो है चार नंबर निगेटिव सप्लाई है आठ नंबर यह बीची सप्ला यह सुरी इनवर्टिंग पिन हुआ और यह पोजिटिव यानि इस नंबर पर जो पोजिटिव आएगी यह नन इनवर्टिंग पिन होगा तो यह हो गया उपर से जो यह नन इनवर्टिंग पिन और यह हो गया इनवर्टिंग पिन यानि इनवर्टिंग जो पिन होगा हमारा वो निगेटिव चार्ज होगा और नन इनवर्टिंग पिन हमारा जो होगा वो पोजिटिव चार्ज होगा यानि पैतालीस अठावन की पिन नंबर दो यह देखिए इसको बाहर निकाल लिखते हैं, ऐसे यह ग्राउंड की लाइन गई है, यानि निगेटिव सप्लाई की, जिसकी तीनों आइसी की और यह जो है, इस लाइन को क्रास कर रहा है, यह निसान जो है, यह उपर से जो है, निकल रहा है, यह नीचे से गई है, यह जब जो सर्किट समझने का जो तरीका होता है, उसे हम आपको बताएंगे, फिर कभी, अब यहाँ पर देखें, यहाँ ऐसे जो है, दो रेजिस्टेंस लगे हैं, इसकी डिजाइन बहुत बिसेस है, जब आप इसे ध्यान से देखिएगा, तो आपको समझ में आएगा, यह आपको कहीं गूगल पर नहीं मिलने वाला है, कहीं भी आप ढूंट डालिएगा, यह आपको ऐसा डिजाइन कहने मिलेगा, और यह कि इसकी खोबी है आप जब बनाएगा, तो फिर आप कमेंट करके बताएंगे आकर दुबारा वीडियो प दोनों यूज कर सकते हैं, बहुत गजब की फीलिंग आएगी इससे, इसके बास से, अभी मैं बताता हूं इसके कम्पोनेंट की जो डिजाइन है, कि क्यों इस तरीके से इस्पिसल है, यह यहाँ पे एक सो पचास के का जो दो रेजिस्टन्स लगा हुआ है, एक सो पचास के, और यहाँ पे एक सो पचास के, और यह जो यहाँ दो पी अफ लगे है, यह दो सो तेईस पी अफ, यह हंड़र्ट बोल्ट, और यह दो सो तीस, सोरी, दो सो तेईस पी अफ, फिप्टी बोल्ट, अब यहाँ पे देखिए, दो सो तेईस पी अफ यह भी है, दो सो तेईस का मतलब हुआ बाइस के पी अफ, और बाइस के ए भी है, लेकिन यहाँ बोल्टेज बे दोनों की डिफरेंस है, यानि यह का जो यहां पर खेल है इसको समझे और यह यहां बोल्टेज का भिसेश ध्यान देना होगा और इसी तरीके से आप अगर डिजाइन करेंगे तो इसके एफेक्ट आप पाएंगे अभी और भी इसकी क्वालिटी की बारे में बताते हैं और यहां पर देखें यह सीधे यहां से जो है ऐसे एक रिजिस्टन्स लगेगा ऐसे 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 जो यह फिफ्टी सिक्स के का रिजिटन्स यहां पर इस पी फ पर जाएगा दोनों पी पके बीच में और फिर यहां पर देख लिजिए यह जो रिजिस्टन्स है सब्सक्राइब कि बिच जैसे इसके जोनों पीफ के बीच में गया है और वैसे यहां डोनों रेस्टन्स के बीच में ये ऐसे और क्रास कर दें करास करने के बाद ऐसे सीधे नीचे चले आए फिर यहां पे जो है इसी पॉइंट से एक पी इफ लगेगा ऐसे, देख लिजे ध्यान से और यह होगा 473 473 मतलब हुआ 47 KPF 473 यह हुआ 100 V यह बोल्ट इसलिए का रहे हैं, यह PF पे और इसे बोल्टेज का नहीं ध्यान देते हैं, लेकिन यहां पे आप जैसे जैसे इसकी डिजाइन है, जो क्वाल्टी है, इस पे आपको ध्यान देना होगा, जैसे 47 K, इसका हुआ 473 का, 473 के हुआ, और इसको दूसरे भासा में आप का सकते हैं, कि 0.047, एक यह हो गया, और दूसरा हुआ, 473 के पी अफ, यह हुआ, और यह जो, और दूसरा एक और 477 के पी अफ, यह क्या हुआ, यह 47 के पी अफ हुआ, 47 के मतलब हुआ, जिसे 4700 पी अफ, यह इसलिए बता दे रहे हैं, कि यह जो में इसकी भूम का है, यहां इस दोनों पे डिपेंड करता है, और 22 के का भी इसी तरीके से हैं, 22 के का हुआ, 223 के, यह जो है, बराबर 22 के हुआ, यह, और 22 के का दूसरे, उसमें जैसे फिलिप्स का आप यूज करेंगे, तो फिलिप्स में आप देखेंगे, पॉइंट जीरो, इस तरीके से लिखागो, पॉइंट जीरो, 22 के, तो यह क्या हुआ, सब का जो है, तीनों का जो है, एक ही रूप है, यानि 22 के, पीएफ है, अब यहां पे आपको ध्यान देना होगा, जैसे, यह जो पीएफ यूज करे जा, मतलब किये जाएंगे, इसमें एक सिरामिक फिल्टर होता है, और एक पॉलिष्टर होता है, तो इस सहाब से इसमें जैसे आप देखेंगे, ग्रीन कलर का पीएफ होता है, जैसे, एक सुचार देखेंगे, किसी आडियो सेक्शन में उसको ग्राउड किया जाता है, जो की है, यहां पर सिरामिक नहीं उच करेंगे, यहां वही ग्रीन कलर जैसा होता है, यानि आप देखेंगे, चप्टा सा लंबा सा होता है, इस तरीके से, यह जो आपको दिख रहा है, यह आप इस तरीके से यहां जो पीएफ उच करेंगे, इसका रिस्पांस एक अलग मिलेगा और यह जो है यहाँ एक switch लगा हुआ है और switch इसका slide switch है और slide switch में है आप देखेंगे यह जो है हमारा point बना हुआ तीन यह point है और कामन है और ये उपर वाला जो है यह इसका selector switch है यहां से आप इसके bass को जो है यानि अगर bass है तो उससे super bass इसको इस सुपर बास की समाल लेजिए स्वीच है है supr कि बास यह सुइच जो है इस्टाइड वाला यह सुपर बास की सुइच है और इसके internal जो है यह इस तरीके से है पिन यानि यह जो पिन है यह यहां पर यह दोनों है और यह तिनों पिन का जो है